So welcome back to cricket maze. IPL 2021 का जो ट्रेडिंग विंडो है चालू है, जहाँ पर लास्ट 15 या फिर 20 दिन जो है वो बाकी है ट्रेडिंग विंडो के। ऐसे में मैं आपको बता दूं कि जो मार्च का फर्स्ट वीक होने वाला है उसमें काफ़ी सारे जो ट्रेड्स है उसकी अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ, काफ़ी सारी टीम जो है उन्होंने अभी काफ़ी सारे प्लेयर कॉन्टैक्ट किया। अभी की जो अपडेट निकल के आ रही है उसके हिसाब से चार टीम जो उन्होंने कुल मिला के पाँच प्लेयर की ट्रेड की बात की है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी लिस्ट दिखाने वाला हूँ, कौन से प्लेयर से बातचीत की गई है, कौन सी टीम में कौन से प्लेयर जाने वाले, कौन सा ट्रेड ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है वो भी आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आपको 100% एक्यूरेसी के साथ किसी भी मैच की प्रिडिक्शन जाननी हो तो आप लोग प्रिडिक्ट एट डॉट कॉम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इनके टेलीग्राम और वेबसाइट दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग सेकंड ट्रेडिंग विंडो की बात करते हैं। तो आपको बता दूं कि जो सेकंड ट्रेडिंग विंडो है वो ट्वेंटी फरवरी शुरू हो गया था और ट्वेंटी मार्च तक चलने वाला था। हालांकि पहले दो हफ्ते में ऐसे कुछ खास अपडेट तो निकल के नहीं आई थी, लेकिन शायद तक जो टीम्स है उन्होंने अपने स्क्वाड को सेटल करने के बाद अब जो ट्रेडिंग विंडो है उस पर ध्यान देना शुरू कर दिया है। अभी के हिसाब से मैं आपको बता दूं कि जो चार ट्रेड की अपडेट निकल के आ रही है उसमें से दो ट्रेड कंफर्म हो चुका है। जो सबसे बड़ी ट्रेड जिसके बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी काफ़ी टाइम पहले और एक समय तो ये भी कहा जाता है कि ये ट्रेड कंफर्म हो चुका है, वो है andrew tye की ट्रेड। अगर andrew tye की बात करें तो बताया कि राजस्थान रॉयल्स की टीम को रिटेन किया, ऑस्ट्रेलिया के लिए खेल रहे हैं और अभी अच्छी खासी फॉर्म में भी चल रहे हैं। जहां पर ऐसी अपडेट निकल के आई थी कि मुंबई इंडियंस की जो टीम थी उन्होंने इसको अप्रोच किया था और अभी की जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है वो यही है कि ये जो ट्रेड है इसके बातचीत अभी चल रही है। जी हाँ, जो andrew tye है वो शायद राजस्थान रॉयल्स की टीम से ट्रेड होकर एमआई में जा सकते हैं और जो सौरभ तिवारी है उसको राजस्थान रॉयल्स की टीम है वो अपने टीम में ट्रेड कर सकती है। हालांकि यहाँ पे आपको पता है कि जो एक फॉरेन प्लेयर होगा वो मुंबई इंडियंस से बढ़ जाएगा। देखते हैं कि फिर मुंबई इंडियंस की टीम जो है वो फॉरेनर को लेके क्या एक और ट्रेड करती है कि नहीं। जो दूसरी ट्रेड जिसके बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो है सरफराज खान की ट्रेड। आपको पता है कि किंग्स इलेवन पंजाब की टीम इनको रिटेन किया था, लेकिन अभी हाल फिलहाल में rcb की जो टीम है उन्होंने इनको अप्रोच किया। आपको पता है कि rcb का जो मिडिल ऑर्डर है उसमें उनके पास ज़्यादा अच्छे इंडियन ऑप्शन अभी मौजूद नहीं है। सचिन भी एक बहुत ही अच्छे ऑप्शन है, इसके अलावा मोहम्मद अजरुद्दीन भी है, लेकिन आपको पता है कि इतने अच्छे खासे ऑप्शन नहीं है और इसी के वजह से जो rcb की टीम है वो एक वन साइडेड डील जो है वो पंजाब किंग्स के साथ क्लैश करने वाली है। जी हाँ, एक जो डील है वो, वो होने वाली है, जहाँ पर ऑब्वियसली जो rcb की टीम है उसमें हम लोग को सरफराज खान नजर आने वाले हैं। तो तीसरा ट्रेड जिसके बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो है डेविड मलान की ट्रेड। आपको पता है कि डेविड मलान भी किंग्स इलेवन पंजाब का हिस्सा है, यानी कि पंजाब किंग्स का हिस्सा है। 1.5 करोड़ में किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ने इनको ipl 2021 के ऑक्शन से खरीदा था। जहाँ पर आपको पता है कि जो पंजाब किंग्स है उनको इनकी दरकार नहीं है, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी जो अपर ऑर्डर है उसमें क्रिस गेल भी है और निकोलस पूरन भी है, तो ऑब्वियसली इनके प्लेइंग इलेवन में नहीं होते। जहाँ पर अभी की जो अपडेट है वो यही है कि जो चेन्नई सुपर किंग्स की टीम है उन्हें डेविड मलान से कांटेक्ट किया है। जी हाँ, जो प्लेयर ट्रेड में किंग्स इलेवन पंजाब में आने वाले वो है मोइन अली, जो कि 7 करोड़ में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने खरीदा था। और ये जो ट्रेड है ये हम लोग को मोस्ट प्रोबेबली काफ़ी जल्दी कंफर्म होते हुए नजर आने वाला है।
जो फिफ्थ प्लेयर जिसके ट्रेड के ऊपर अपडेट निकल के आ रहे हैं वो है बेसल थम्पी की ट्रेड। आपको बता था कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के काफ़ी टाइम से हिस्सा है, लेकिन ऑब्वियसली इनको खेलने का मौका नहीं मिलेगा क्योंकि टीम में ऑलरेडी काफ़ी सारे अच्छे इंडियन फास्ट बॉलर मौजूद है। जहाँ पर अभी की जो अपडेट है वो ये है कि पंजाब किंग्स जो टीम है उन्होंने इनको अप्रोच किया है। जी हाँ, पंजाब किंग्स अभी जो trade window इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रही है, उन्होंने तीन से चार प्लेयर की जो ट्रेड की बात है वो भी करके रखी है। तो ये तो थी ipl 2021 के trade window के रिलेटेड सभी के सभी न्यूज़। अभी के लिए स्टूडियो के लिए मेरे से इतना ही, तब तक के लिए thank you, bye and take care.